शुभ प्रभात छात्रों। आज हम कक्षा दसवीं का जो हास्यात्मक व्यंग निबंध है, वाह रे हमदर्द, इसके लेखक है घनश्याम अग्रवाल। इसके बारे में जानकारी ले रहे हैं। हमदर्द यानी सहानुभूति जताने वाला या दर्द में हमारे साथ जो होता है उसे हमदर्द कहते हैं। देखेंगे हम यहाँ पर लेखक ने इस हमदर्दी जताने वाले को वाह रे हमदर्द क्यों कहा है और ये शीर्षक जो लेखक ने दिया है इस हास्य व्यंग्यात्मक निबंध को, तो वह कितना सही है वह भी हमें इस निबंध को पढ़ने के बाद समझ में आएगा। और इस निबंध के माध्यम से लेखक हमें कुछ सीख भी देना चाहते हैं, कुछ समझाना चाहते हैं कि मनुष्य किस प्रकार की गलतियाँ करता है और उसकी तकलीफ किस प्रकार से दूसरे लोगों को भुगतनी पड़ती है। देखेंगे हम। पहले देखेंगे घनश्याम अग्रवाल जी का परिचय। इनका जन्म 1942 अकोला महाराष्ट्र में हुआ। इनका परिचय घनश्याम अग्रवाल जी की रुचि अध्ययन काल से ही लेखन में विकसित हुई। अपने आसपास की प्रत्येक स्थिति या घटना में हास्य ढूंढकर उसे धारदार व्यंग में ढालना आपके लेखन की विशेषता है। आप अखिल भारतीय मंचों पर हास्य व्यंग कवि के रूप में लोकप्रिय है। प्रमुख कृतियाँ हँसी पर के हँसी घर के आईने, यह हास्य व्यंग, आज़ादी की दुम, I am sorry, यह हास्य कविता संग्रह, अपने अपने सपने, यह लघु कथा संग्रह आदि प्रसिद्ध है। प्रस्तुत हास्य व्यंग निबंध में लेखक ने दुर्घटना के माध्यम से विनोद को बड़े ही रोचक ढंग से व्यक्त किया है। हमदर्दी भी कभी-कभी किस तरह पीड़ादायी बन जाती है, यह बहुत ही सुंदर तरीके से उन्होंने दर्शाया है। देखेंगे हम निबंध को पढ़ते हुए देखेंगे कि यहाँ पर किस प्रकार से इस परेशानी को, मरीज के परेशानी को यहाँ पर लेखक ने उजागर करने की कोशिश की है।
उस दिन जब मैं पूंजीवादी और समाजवादी अर्थव्यवस्था पर भाषण सुनकर आ रहा था, मैं यानी लेखक उस दिन पूंजीवादी और समाजवादी, पूंजीवादी यानी एक प्रकार से जो अमीर है उसका प्रतीक है और समाजवादी यानी गरीब का प्रतीक है। तो अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी पर भाषण सुनकर वह आ रहे थे। तो सामने से एक कार आ रही थी। भाषण के प्रभाव से मेरी साइकिल को अधिक जोश आ, आया या कार को गुस्सा अधिक आया, यह मैं निश्चित रूप से नहीं कह सकता। किंतु मेरी साइकिल और वह कार जब करीब आए तो विरोधियों की तरह एक दूसरे को घृणा की नज़र से देखते हुए आपस में जा भिड़े। मैंने खाम खा पूंजीवादी और समाजवादी के झगड़े में टांग अड़ाई। फलस्वरूप मेरी टांग टूट गई। दुर्घटना के बाद आज भी इंसानियत कायम है यह सिद्ध करने के लिए कुछ लोग मेरी तरफ़ दौड़े, यानी लेखक को उठाने के लिए कुछ लोग उसकी तरफ़ दौड़े। तो यहाँ पर देखिए, उन्होंने एक पूंजीवादी और समाजवादी अर्थव्यवस्था के बारे में यहाँ पर वह विरोध जताना चाहते हैं, उन्हें यह पसंद नहीं है। तो कहीं पर कोई बहुत ही अमीर है, कोई बहुत ही गरीब है तो ये अर्थव्यवस्था पर जो भाषण वह सुनकर आ रहे थे और इसीलिए इस भाषण का असर उन पर देखा जा रहा था और इसी के कारण, और देखिए वह साइकिल पे आ रहे थे, यानी वह गरीब जनता का प्रतीक है और कार वाला जो है वह अमीर लोगों का प्रतीक है। तो यहाँ पर वह कहते हैं कि भाषण के प्रभाव से मुझे आ, मेरी साइकिल को अधिक जोश आया या कार को गरीब यानी अमीर जो होते हैं उनको ज़्यादातर गरीबों पर गुस्सा अधिक आता है। तो यह यहाँ वह बताना चाहते हैं। तो अधिक गुस्सा आया यह मैं नहीं कह सकता, किंतु मेरी साइकिल और वह कार जब करीब आए तो विरोधियों की तरह एक दूसरे को, विरोधियों की तरह यानी दुश्मनों की तरह एक दूसरे को घृणा की नज़र से, घृणा यानी तिरस्कार की नज़र से वह एक दूसरे को देखते हुए आपस में जा भिड़े भिड़े यानी टकरा गए। और इसका नतीजा क्या हुआ, इसका परिणाम क्या हुआ? तो मैंने खाम खा पूंजीवादी और समाजवादी झगड़े में टांग अड़ाई। तो लेखक का कहना है कि अगर मैं अपने रास्ते चला जाता तो इस प्रकार से मेरी टांग नहीं टूटती, मैं चुपी ही इन बेवजह इस झगड़े में अपने आप को मैंने अटका दिया। दुर्घटना के बाद आज भी इंसानियत कायम है, ऐसा लेखक का यहाँ कहना है, क्योंकि कुछ लोग जो है उन्हें उठाने के लिए आए थे। आँख खुली तो मैंने अपने आप को एक बिस्तर पर पाया। इर्द गिर्द कुछ परिचित अपरिचित चेहरे खड़े थे। आँख खुलते ही उनके उत्सुकता की लहर दौड़ गई। मैंने कराहते हुए पूछा, मैं कहाँ हूँ? तो देखिए, तो लेखक जो है वह बेहोश हो गए थे और फिर बाद में उन्हें जब उनकी आँख खुली, वह जब होश में आ गए तो उन्होंने अपने आप को एक बिस्तर पर पाया और कुछ परिचित अपरिचित सभी चेहरे उनके इर्द गिर्द खड़े हुए थे। और जैसे ही उन्होंने आँख खुली तो जैसे ये लोग उनके आँख खुलने का रास्ता देख रहे थे, जैसे ही आँख खुली तो उन लोगों के चेहरे पर उत्सुकता जो है वह नज़र आने लगी। मैंने कराहते हुए कराहते हुए यानी दर्द के कारण जो आवाज़ आती है, उस आवाज़ में उन्होंने आ, कहा, पूछा, मैं कहाँ हूँ? आप सार्वजनिक अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में हैं। तो देखिए क्या कहा गया, आप सार्वजनिक अस्पताल के, सार्वजनिक यानी सबके लिए, गरीबों के लिए जो अस्पताल होता है तो वह होता है सार्वजनिक अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में। प्राइवेट वार्ड यानी एक जनरल वार्ड होता है जिसमें सब पेशेंट एक साथ होते हैं, मरीज़ एक साथ होते हैं और प्राइवेट वार्ड में कोई स्पेशल व्यक्ति, अलग सा व्यक्ति उसे वहाँ पर रखा जाता है। आपका एक्सीडेंट हो गया था। देखिए उन्हें क्या कहा गया, आपका एक्सीडेंट हो गया था, सिर्फ पैर का फ्रैक्चर हुआ है। और देखिए क्या कहा उसमें कि सिर्फ पैर का फ्रैक्चर हुआ है, अब घबराने की कोई बात नहीं। एक चेहरा इतनी तेजी से जवाब देता है, लगता है मेरे होश आने तक वह इसीलिए रुका रहा। अब मैं अपनी टांगों की ओर देखता हूँ, मेरी एक टांग अपनी जगह पर सही सलामत थी और दूसरी टांग रेत की थैली के सहारे एक स्टैंड पर लटक रही थी। तो देखिए एक टांग जो टूटी हुई थी तो वह रेती की थैली के सहारे यानी एक प्रकार से ट्रैक्शन जो दिया जाता है।
इलाज में तो वह क्रिया उस पर हो रही थी, वो दूसरे पैर पर, और फिर वह एक स्टैंड के सहारे रेत की थैली का ट्रैक्शन देकर वह लटकी हुई थी। मेरे दिमाग में एक नए मुहावरे का जन्म हुआ। टांग का टूटना और सार्वजनिक अस्पताल में कुछ दिन रहना। तो देखिए, जैसे टांग टूट गई तो सार्वजनिक अस्पताल में रहना ही पड़ेगा। सार्वजनिक अस्पताल का ख्याल आते ही मैं कांप उठा। कांप उठा यानी डर गया। अस्पताल वैसे ही एक खतरनाक शब्द होता है, फिर यदि उसके साथ सार्वजनिक शब्द चिपका हो तो समझो आत्मा से परमात्मा के मिलने, मिलन होने का समय आ गया है। तो देखिए, आत्मा का परमात्मा से कब मिलन होता है? तो जैसे व्यक्ति जब चल बसता है, व्यक्ति की मृत्यु होती है, तो ऐसा माना जाता है कि वह परमात्मा में विलीन हो गया है, यानी आत्मा परमात्मा का मिलन हो गया है। तो जैसे एक प्रकार से सार्वजनिक से इतना डर है लेखक को कि उन्हें लगता है कि जैसे समझो आत्मा से परमात्मा के मिलन का, मिलन होने का समय आ गया है, यानी एक प्रकार से उन्हें उस अस्पताल में ठीक से जो उनकी देखभाल जो है या जो ट्रीटमेंट है वह नहीं मिलने वाली, यही उन्हें लगता है। तो सार्वजनिक अस्पताल में देखा जाए तो इस प्रकार की सभी प्रकार की सुविधाएँ नहीं होती है और इसी के कारण वहाँ ज़्यादातर लोग जाने से कतराते हैं, लेकिन गरीब जो होते हैं उन्हें सार्वजनिक अस्पताल में ही जाना पड़ता है, क्योंकि उनके पास बड़े बड़े अस्पतालों में या प्राइवेट अस्पतालों में जाकर वहाँ का खर्चा उठाने के लिए उतनी उनकी जेब में ताकत नहीं होती, उतने पैसे उनके पास नहीं होते और इसीलिए न चाहते हुए भी उन्हें सार्वजनिक अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। टांग से ज़्यादा फिक्र मुझे उन लोगों की हुई जो हमदर्दी जताने मुझे मिलने आएंगे। ये मिलने जुलने वाले कई बार इतने अधिक आते हैं और कभी-कभी इतना परेशान करते हैं कि मरीज़ का आराम हराम हो जाता है, जिसके मरीज़ को खास ज़रूरत होती है। तो देखिए, जब मरीज़ पेशेंट होता है तो उसे ज़्यादातर आराम की आवश्यकता होती है, विश्रांति की आवश्यकता होती है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि बार बार उन्हें मिलने आते हैं और इसमें, इसके कारण मरीज़ की, मरीज़ को आराम नहीं मिल पाता है। जनरल वार्ड का तो एक नियम होता है कि आप मरीज़ को एक निश्चित समय पर आकर ही तकलीफ़ दे सकते हैं, किंतु प्राइवेट वार्ड यह तो एक खुला निमंत्रण है कि मेरे, है मेरे। तो देखिए, प्राइवेट वार्ड जो है तो उसमें एक प्रकार से व्यक्ति का निजी कक्ष होता है, निजी रूम होता है और वहाँ पर वह जिसे भी चाहे वह आ सकता है। तो इस प्रकार से प्राइवेट वार्ड में मरीज़ को और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। आगे देखेंगे हम। तो देखिए, प्राइवेट वार्ड में जैसे है मेरे परिचितों, रिश्तेदारों, मित्रों, आओ, जब जी चाहो आ, चाहे आओ, चाहे जितनी देर रुको, समय का कोई बंधन नहीं, अपने सारे बदले लेने का यही वक्त है। बदले का बदला और हमदर्दी की हमदर्दी। मिलने वालों का ख्याल आते ही मैं मुझे लगा मेरी दूसरी टांग भी टूट गई। अब देखिए, लेखक को ज़्यादा टेंशन किस बात का होने लगा, किस बात की फिक्र होने लगी कि अब मैं, मेरी टांग टूटी है, यहाँ पर मैं बिस्तर पर पड़ा हूँ, लेकिन अब मुझे बहुत सारे लोग मिलने आएँगे और तकलीफ़ देंगे। तो एक प्रकार से वह प्राइवेट वार्ड में थे और वहाँ तो बहुत सारे लोग आकर उससे मिलने वाले थे, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा बंधन नहीं होता आने जाने वालों पर। तो मिलने वाला, वालों का विचार मन में आते आते ही लेखक को ऐसा लगा कि उसकी दूसरी टांग भी टूट गई। और यहाँ पर उन्होंने ये भी बात कही कि जो अपने सारे बदले लेने का यही वक्त है, यह सोचकर आ, लोग जो उनसे मिलने के लिए आने वाले हैं तो वह इस प्रकार से आते रहेंगे और अपना बदला, यानी लेखक कभी उनसे मिलने के लिए गए होंगे तो एक प्रकार से वह बदला जो है वह भी पूरा करने वाले हैं और हमदर्दी की हमदर्दी, एक प्रकार से सहानुभूति भी दिखा पाएँगे और अपना बदला जो है, जैसे कि लेखक उनसे कभी मिलने गया था तो और वह लेटे हुए होंगे या तकलीफ़ में होंगे और लेखक फिर उन्हें पूछ रहे होंगे कि किस प्रकार से ये सब कुछ हुआ और ये बताते हुए उस मर, वक्त उस मरीज़ को तकलीफ़ हुई होंगी और फिर आज वह बदला लेखक से वह जो देखने के लिए आने वाले हैं, वह लेने वाले होंगे। तो मिस, मुझसे मिलने के लिए सबसे पहले वे लोग आए जिनकी टांग या कुछ और टूटने पर मैं कभी उनसे मिलने गया था। मानो वे उसी, इसी दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि कब मेरी टांग टूटे और कब मैं अपना एहसान चुकाए, वो, वे अपना एहसान चुकाए। इनकी हमदर्दी में यह बात खास छिपी रहती है कि देख बेटा, वक्त सब पर आता है। तो देखिए, एक व्यंग करते हुए उन्होंने यहाँ पर कहा है कि आज कोई मरीज़ है तो कल जो उसे देखने वाला है आ, है व्यक्ति, देखने के लिए आने वाला व्यक्ति, वो कल मरीज़ बन सकता है। तो वक्त किसी पर भी आ सकता है। आगे देखिए क्या कहते हैं लेखक, दर्द के मारे एक तो मरीज को वैसे ही नींद नहीं आती, यदि थोड़ी बहुत आ जाए तो मिलने वाले जगा देते हैं, खासकर वे लोग जो सिर्फ औपचारिकता निभाना, निभाने आते हैं। औपचारिकता यानी दिखावा करने के लिए आते हैं खाली, उन्हें मरीज से हमदर्दी नहीं होती, ये सिर्फ दिख-, सूरत दिखाने आते हैं। ऐसे में एक दिन मैंने तय किया कि आज कोई, कोई भी आए मैं आँख नहीं खोलूँगा, चुपचाप पड़ा रहूँगा। ऑफिस के बड़े बाबू आए और मुझे सोया जानकर वापस जाने के बजाय ये सोचने लगे कि यदि मैं, मैंने उन्हें नहीं देखा तो कैसे पता चलेगा कि वे मिलने आए थे। अतः उन्होंने मुझे धीरे-धीरे हिलाना शुरू किया। फिर भी जब आँख नहीं खुली तो उन्होंने मेरी टांग के टूटे हिस्से को जोर से दबाया। मैंने दर्द के मारे कुछ चीखते हुए जब आँख खोली तो वे मुस्कुराते हुए बोले, कहिए अब दर्द कैसा है। देखिए, यानी दर्द हम दर्द बनकर आए हैं और दर्द कैसा है पूछ रहे हैं और दर्द देने वाले भी वही हैं। जैसे टूटी टांग को उन्होंने ही जोर से दबाते हुए उन्हें जगाने की कोशिश की थी। तो ऐसे लोगों को हमदर्द कह सकते हैं हम? नहीं कह सकते। हमदर्द यानी एक प्रकार से दर्द में जो साथ देता है, दर्द को हमारे कम करने की कोशिश करता है, उससे हम दर्द कहेंगे। लेकिन यहाँ तो वह ऐसे भी लोग आते हैं जो दर्द को कम करने के बजाय दर्द को बढ़ाते हैं। तो ऐसे लोगों को हम हर हमदर्द नहीं कह सकते हैं। और इसीलिए लेखक ने देखिए, इस निबंध को जो नाम दिया है वाह रे हमदर्द, वह कितना समर्पक है, ये भी हमारी समझ में आता है। आगे देखेंगे, मोहल्ले वाले अपनी फुर्सत से आते हैं। उस दिन जब सोनाबाई अपने चार बच्चों के साथ आई तो मुझे लगा कि आज फिर कोई दुर्घटना होगी। तो देखिए, बच्चों को हॉस्पिटल में ले लेकर नहीं जाना चाहिए, इस बात को भी बड़े लोग भी नहीं जानते हैं और वह इस प्रकार से उन्हें बच्चों को, छोटे बच्चों को वहाँ लाकर एक प्रकार से मरीज़ की परेशानी को और भी बढ़ाते ही हैं। आते ही उन्होंने मेरी ओर इशारा करते हुए बच्चों से कहा, ये देखो चाचा, चाचा जी। उनका अंदाज कुछ ऐसा था जैसे चिड़ियाघर दिखाते हुए बच्चों से कहा जाता है, ये देखो बंदर। तो देखिए, एक प्रकार से उनके बताने का अंदाज जो था वह कितना गलत था, ये भी यहाँ पर लेखक बताना चाह रहे हैं। बच्चे खेलने लगे, एक कुर्सी पर चढ़ा तो दूसरा मेज़ पर। सोनाबाई की छोटी लड़की दवा की शीशी लेकर कथकली, कथकली यानी डा, डांस का ये एक प्रकार है, तो कथकली डांस करने लगी। रप रप की आवाज़ ने मेरा ध्यान बटा बटाया, यानी उसकी ओर खींचा। क्या देखता हूँ कि सोनाबाई का एक लड़का मेरी टांग के साथ लटक रही रेती की थैली पर बॉक्सिंग की प्रैक्टिस कर रहा है। मैं इसके पहले कि उसे मना करता, सोनाबाई की लड़की ने दवा की शीशी पटक दी। सोनाबाई ने एक पल लड़की को घूरा, फिर हंसते हुए बोली, भैया पेड़े खिलाओ, दवा गिरना शुभ होता है, दवा गई समझो बीमारी गई। इसके दो घंटों बाद सोनाबाई गई, यह कहकर कि फिर आऊँगी, मैं भीतर तक कांप गया। तो देखिए, इस प्रकार से सोनाबाई अपने चार बच्चों को लेकर आई थी और किस प्रकार का हंगामा वहाँ पर उन्होंने किया था, ये भी यहाँ पर लेखक ने बताया। और ऐसे लोगों को हम हमदर्द नहीं कह सकते हैं, यही लेखक यहाँ समझाना चाहता है। तो इस प्रकार की परेशानी तो हमें इस प्रकार से हमें मरीज़ों को परेशान नहीं करना चाहिए। यहाँ तक कि लेखक को लगा जब जाते जाते सोनाबाई ने कहा कि मैं फिर आऊँगी, तो लेखक एक प्रकार से भयभीत हो गए कि यह फिर आएंगी, यानी फिर से मुझे इसी प्रकार की तकलीफ का सामना करना पड़ेगा। कुछ लोग तो औपचारिकता निभाने की हद कर देते हैं, विशेषकर ये।
रिश्तेदार जो दूसरे गाँव से मिलने आते हैं। देखिए किस प्रकार से मर्यादा का उल्लंघन वह कर देते हैं। ऐसे में एक दिन एक टैक्सी कमरे के सामने आकर रुकी। उसमें से निकलकर एक आदमी आते ही मेरी छाती पर सिर रखकर औंधा पड़ रोने लगा। यानी एक प्रकार से उल्टा पड़ पड़ते हुए उनके सिर सिर छाती पर सिर लगाते हुए वह रोने लगा और कहने लगा, हाय, तुम्हें क्या हो गया? कार वालों का सत्यानाश हो। मैंने दिल में कहा कि मुझे जो हुआ सो हुआ, पर तू क्यों रो रहा है? तुझे क्या हुआ? वह थोड़ी देर मेरी छाती में मुँह गड़ाए रोता रहा, फिर रोना कुछ कम हुआ। उसने मेरी छाती से गर्दन हटाई और जब मुझसे आँख मिलाई तो एकदम चुप हो गया। फिर धीरे से हँसते हुए बोला, माफ़ करना, मैं गलत कमरे में आ गया था। आजकल लोग ठीक से बताते भी नहीं, गुप्ता जी का कमरा शायद बगल में है। बगल में है यानी पास वाले आ, कक्ष में है, रूम में है। हे हे हे, अच्छा भाई माफ़ करना कहकर वह चला गया। यानी देखिए, न जान न पहचान, फिर भी कितने नकली आँसू इन हमदर्दी जताने वालों के निकल पड़ते हैं। इससे ही पता चलता है कि इनका रोना भी कितना नकली है। अब अब वही रोने की आवाज़ मुझे पड़ोस के कमरे से सुनाई पड़ी। मुझे उस आदमी से अधिक गुस्सा अपनी पत्नी पर आया, क्योंकि इस प्रकार रोता देख पत्नी ने उसे मेरा रिश्तेदार या करीबी मित्र समझकर टैक्सी वाले वालों को वाले को पैसे दे दिए। तो जो वह टैक्सी से आया था, उसका जो किराया हुआ था, तो वह किराया जो है तो वह भी लेखक की पत्नी ने खुद दे दिया था उसका रोना वगैरह देखकर, और उसे लगा था कि ये शायद लेखक का करीबी रिश्तेदार है या मित्र है, इसी के कारण इतना फूट फूट कर वह रो रहा है। हमदर्दी जताने वालों में वे लोग जरूर आएँगे जिनकी हम सूरत भी नहीं देखना चाहते। हमारे शहर में एक कवि है, श्री लपकानंद। क्या नाम है कवि का? लपकानंद। उनकी कविताओं से सारा शहर परेशान है। मैं अक्सर उन्हें दूर से देखते ही भाग खड़ा होता हूँ। जानता हूँ जब भी मिलेंगे दस बीस कविताएँ पिलाए बिना नहीं छोड़ेंगे। पिलाए बिना यानी सुनाए बिना, ज़बरदस्ती सुनाए बिना नहीं छोड़ेंगे। एक दिन बगल में झोला दबाए आ पहुँचे। एक दिन बगल में झोला यानी थैली लेकर आ पहुँचे। आते ही कहने लगे, मैं तो पिछले चार पाँच दिनों से कवि सम्मेलनों में अति व्यस्त था, बिज़ी था। सच कहता हूँ, कसम से मैं आपके बारे में ही सोचता रहा। रात भर मुझे नींद नहीं आई और हाँ, रात को इसी संदर्भ में एक कविता बनाई। तो देखिए कितना झूठ वह कह रहे थे कि लेखक की याद ही उन्हें सता रही थी, यहाँ तक कि रात भर उन्हें नींद नहीं आई और उन्होंने उस कारण ही लेखक पर एक कविता भी लिख डाली थी। यह कहे झोले में से डायरी निकाली और लगे सुनाने। असम की राजधानी है शिलोंग, मेरे दोस्त की टूट टूट गई है टोंग। मोटर वाले तेरी ही साइड थी रॉन्ग। तो इस प्रकार से उन्होंने कविता लेखक की उस परिस्थिति पर अवस्था को देखते हुए यह कविता बनाई। कविता सुनाकर भी मुझे ऐसे देख रहे थे मानो उनकी एक आँख पूछ रही हो, कहो कविता कैसी रही, और दूसरी आँख पूछ रही हो, बोल बेटा अब भी मुझसे भागेगा। मैंने जल्दी ही चाय, जल्दी से चाय पिलाई और फिर कविताएँ सुनने का वादा कर बड़ी मुश्किल से विदा उन्हें किया। तो देखिए इस प्रकार से यानी ज़बरदस्ती लेखक की अवस्था देखते हुए अब यह तो कहीं जाने वाले नहीं, भागने वाले नहीं, कोई बहाना बनाने वाले नहीं, ये तो यहाँ बिस्तर पर पड़े हैं, तो मैं ज़बरदस्ती उन्हें कविता सुना सकता हूँ, ये सोचकर उस लपकानंद ने उन्हें वह कविता सुना ही डाली। अब मैं रोज इस ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ, हे ईश्वर, अगर तुझे मेरी दूसरी टांग भी तोड़नी है तो तू हो तो जरूर तोड़, मगर कृपा कर उस जगह तोड़ना जहाँ मेरा कोई परिचित न हो, क्योंकि बड़े बेदर्द होते हैं ये हमदर्दी जताने वाले। तो देखिए किस प्रकार से तंग आ गए थे लेखक इन हमदर्दी जताने वालों से कि यहाँ तक कि उन्हें यह मंजूर था कि उनकी दूसरी टांग टूट जाए तो ठीक है, ईश्वर से वह यह प्रार्थना करते हैं कि मेरी दूसरी टांग तोड़नी है तो तोड़ना, लेकिन ऐसी जगह तोड़ना कि जहाँ पर मेरा कोई परिचित न हो। तो उनका कहना था कि ये हमदर्दी जताने वाले जो है वह बहुत ही बेदर्द होते हैं, कोई दर्द उनके मन में नहीं होता, खाली औपचारिकता निभाने के लिए, दिखावा करने के लिए वह आते हैं और मिलकर चले जाते हैं।
तो इस प्रकार से इस कहानी के माध्यम से लेखक ने आपको एक सीख भी दी है कि हमें भी किसी मरीज़ को मिलने जाना है तो किन किन बातों की सावधानियाँ हमें रखनी चाहिए। जैसे कि उनके सोने का समय हमें देखना है उसके बाद बाल बच्चों को वहाँ पर नहीं लेकर जाना है। गए तो एक प्रकार से शांति से वहाँ पर हमें रहना है। तो ये जो बातें हैं, इन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए। और भी कुछ कुछ बातें वहाँ पर आप देखते हैं हॉस्पिटल में जाकर, वहाँ कुछ बातें लिखी होती हैं तो सकारात्मक बातें ही मरीज़ के साथ करनी चाहिए, न कि नकारात्मक बातें उनसे करके उनकी उस एक प्रकार से उनकी अवस्था को और भी दयनीय हमें नहीं करना है। तो ये बातें यहाँ पर लेखक ने बहुत ही अच्छे तरह से हमें समझाई है। यहाँ पर देखिए शब्दार्थ दिए गए हैं और भी शब्दार्थ आपको आगे दिए जाएँगे। आगे है फिक्र यानी चिंता, हमदर्दी यानी सहानुभूति, एहसान यानी कृतज्ञता। देखिए, कृतज्ञता और कृतज्ञता दोनों विरुद्धार्थी शब्द है, विलोम शब्द है। एहसान यानी कृतज्ञता, कृतज्ञता यानी एक प्रकार से एहसान का बदला न चुकाना तो उसके विपरीत बर्ताव करना। किसी ने हम पर एहसान किया है तो उसे भूल जाना, उसे कृतज्ञ न कहेंगे, घ और न जोड़ा होता है उसमें। और ये कृतज्ञता यानी एहसान को हमें याद रखते हुए उसके साथ वैसा व्यवहार करना। औंधा यानी उल्टा। मुहावरे है टांग अड़ाना यानी बाधा डालना, काँप उठना यानी भयभीत होना। आगे देखिए, स्वाध्याय के लिए आपको सवाल दिए गए हैं। मरीज से मिलने के लिए आने वाले लोगों की विशेषताएँ क्या-क्या होती हैं, वह आप पढ़ेंगे तो आपकी समझ में आ जाएगा कहाँ कहाँ पर क्या-क्या विशेषताएँ हैं। उसके बाद अंतर आपको स्पष्ट करना है, फ़र्क स्पष्ट करना है, प्राइवेट अस्पताल और सार्वजनिक अस्पताल में क्या-क्या होता है। जैसे कि प्राइवेट में क्या-क्या सुविधाएँ होती है, क्या नहीं, और सा, सार्वजनिक अस्पताल में भी क्या सुविधाएँ होती है, क्या नहीं। आ, उसके बाद अस्पताल में आए सोनाबाई के बच्चों ने क्या-क्या शरारत की, चार बच्चे साथ लाई थी, चारों ने भी क्या-क्या किया, ये यहाँ पर लिखना है। अब कारण लिखिए। लेखक को अधिक गुस्सा अपनी पत्नी पर आया, क्यों आया यह लिखना है। लेखक कहते हैं कि मेरी टांग उस जगह तोड़ना जहाँ कोई परिचित न हो, ऐसा क्यों कहते हैं, ये आपको लिखना है। शब्द समूह के लिए एक शब्द, उचित शब्द आपको लिखना है। वह स्थान जहाँ अनेक प्रकार के पशु पक्षी रखे जाते हैं। तो देखिए वह शब्द भी यहाँ पर आया है, वही आपको लिखना है। जहाँ मुफ्त में भोजन मिलता है तो उसे भी क्या कहते हैं, ये आपको उसके लिए एक शब्द आपको लिखना है। अब यहाँ पर देखिए शब्द बनाइए। अब दर्द यह शब्द है और उसे उपसर्ग लगाकर, इधर आपको उपसर्ग लगाकर वह शब्द बनाना है। जैसे कि दर्द के लिए आपको बेदर्द, उपसर्ग युक्त बेदर्द बन जाएगा और प्रत्यय युक्त बन जाएगा दर्दनाक, इस प्रकार से वह बनेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए निश्चित, निश्चित के लिए भी आपको अब मैंने ये तो आपको बता दिया पहला शब्द, ये आपको लिखना है निश्चित के लिए उपसर्ग लगाकर, यानी निश्चित के पहले अक्षर या अक्षर समूह आपको लगाना है और नया शब्द आपको बनाना है। उसके बाद निश्चित को प्रत्यय लगाकर फिर नया शब्द, यानी प्रत्यय यानी निश्चित के बाद में आएगा, अंत में आएगा, अक्षर या अक्षर समूह लगाकर नया शब्द आपको बनाना है। अब देखिए यहाँ पर सवाल है, मरीज से मिलने जाते समय कौन-कौन सी सावधानियाँ बरतनी चाहिए, ये आपको यहाँ पर लिखना है। या तो आप घर में भी बड़े भाई बहन हैं आपके या माता पिता हैं, उनसे भी चर्चा करते हुए इस सवाल का जवाब आप लिख सकते हो। यहाँ पर देखिए भाषा बिंदु, संज्ञा शब्दों को रेखांकित करके उनके भेद लिखिए। तो इन वाक्यों में संज्ञा शब्द कौन से हैं? संज्ञा हमारी हो चुकी है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, तो उनके बारे में ही यह सवाल है। तो सोनाबाई अपने चार बच्चों के साथ आई। अब सोनाबाई यह भी संज्ञा है, बच्चा यह भी संज्ञा है, तो दोनों भी शब्द लिखने हैं आगे यहाँ पर। और फिर बाद में उन आ, के नाम, प्रकार के नाम, यानी सोनाबाई यह व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, बच्चा यह जातिवाचक हो गई। इस प्रकार से इन सभी सवालों के जवाब आपको लिखने हैं। आगे है किसी पांच पाठ में प्रयुक्त किसी पांच संज्ञाओं को ढूंढकर उनका वाक्य में आपको प्रयोग करना है, अपने वाक्य में प्रयोग करना है, न कि पाठ के वाक्य को लेना है, अपने मन से लिखना है वाक्य। आगे है निम्नलिखित वाक्यों के रिक्त स्थानों में उचित सर्वनामों का प्रयोग कीजिए। उचित सर्वनाम जो है वहाँ पर जो योग्य है उसी को लिखना है। तो इस प्रकार से इसे भी कंप्लीट करना है आपको। पाठ में प्रयुक्त सर्वनाम ढूंढकर उनका स्वतंत्र वाक्यों में प्रयोग आपको करना है। तो यहाँ पर भी आपको सर्वनाम भी ढूंढने हैं। सर्वनाम हमने देखा था, मैं, हम, तुम, तू, आप, वह, वे, इस प्रकार से ये सर्वनाम होते हैं। तो ये आपको पाठ में से ढूंढने हैं और फिर बाद में उसका अपने वाक्य में प्रयोग करना है, न कि पाठ में से जैसे कि वैसे नहीं लिखने हैं। उसके बाद ये उपयोजित लेखन जो है, वृत्तांत लेखन, तो वह हम बाद में देखेंगे। अभी फ़िलहाल आपको इतना ही कंप्लीट करना है। ठीक है।